अब हम लोग आगे के टाइप को देखते हैं। अब हमारा सवाल क्या है, पाँच हजार रुपये का आठ प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से तीन वर्ष का ब्याज क्या होगा। ये तो कल जैसा ही क्वेश्चन है। अगर हम लोग इसको सॉल्व करें ना, अगर कल के मेथड को अगर आप लोग याद करें, अगर हम सेम उसी तरीके से लेकर चलते हैं तो देखते हैं परेशानी क्या होती है। अगर परेशानी होगी तो उसको हम, उसे हम दूसरे मेथड से सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। जैसे हमारा रेट क्या है ना, आठ प्रतिशत है। आठ प्रतिशत का फ्रैक्शन वैल्यू क्या होता है, तो दो बटे पच्चीस होता है। तो हम क्या कहेंगे, पहले मूलधन कितना था, पच्चीस था, और ये एक साल में कितना हो गया, तो ये सत्ताईस हो गया। तो ये तीन साल में कितना हो जाएगा, तो इस नंबर का हमें क्यूब करना पड़ जाएगा। अब 25 का क्यूब और 27 का क्यूब करना पड़ जाएगा। अगर याद है तो सही है, नहीं याद है तो परेशानी हो जाएगी, टाइम हमारा लग जाएगा। तो इसको हम क्या करते हैं ना, एक और मेथड से सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। जैसे क्या है ना, पांच हजार रुपये मूलधन है, तो हम ये क्या कहते हैं कि ये पहले साल उसको, पहले साल आठ प्रतिशत की दर से <clears throat> इसका इंटरेस्ट चला होगा, एक साल तक आठ प्रतिशत की दर से इंटरेस्ट चला होगा। तो आठ प्रतिशत की दर से एक साल का इंटरेस्ट कितना होगा, तो आठ गुना एक आठ प्रतिशत, मतलब पांच हजार का हम लोग आठ प्रतिशत अगर निकाल ले तो क्या हो जाएगा, आठ पच्चीस चालीस, चार सौ रुपए। मतलब पहला साल कितना ब्याज लगा, तो पहला साल ब्याज लगा चार सौ रुपए। अब अगले साल बढ़ते हैं तो क्या होता है, ये पहले वाले क्लास में ये चीज क्लियर कर रखे हैं ना कि अगले साल मूलधन क्या होता है, बदल जाता है। क्या हो जाएगा मूलधन, तो पहले वाला मूलधन साथ ही साथ ये ब्याज मिलकर नया मूलधन बन जाता है। मतलब अब नया मूलधन कितना होगा, तो पांच हजार ये चार सौ चौवन सौ रुपए होगा। फिर से क्या होगा, एक साल तक इंटरेस्ट चलेगा आठ प्रतिशत की दर से। फिर एक साल का इंटरेस्ट क्या हो जाएगा, तो आठ गुना आठ मतलब आठ गुना एक आठ प्रतिशत, चौवन सौ का आठ प्रतिशत अगर हम लोग निकाले तो क्या मिल जाएगा, जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा, आठ चौके बत्तीस का दो बाकी तीन, आठ पच्चीस चालीस और <clears throat> तीन तैतालीस, मतलब अगले साल ब्याज कितना मिल गया, चार सौ बत्तीस रुपए। अब नया मूलधन फिर क्या हो जाएगा, तो चौवन सौ ये चार सौ बत्तीस ये तीसरे साल में, तो ये कितना हो जाएगा, चौवन सौ चार सौ अंठावन सौ और ये अंठावन सौ बत्तीस रुपए। फिर से क्या होगा, तो एक साल तक इंटरेस्ट चलेगा आठ प्रतिशत की दर से। फिर देखते हैं एक साल का इंटरेस्ट क्या हो जाएगा, तो इसको हम लोग कैंसिल नहीं करेंगे, डायरेक्ट हम लोग करते हैं आठ नौ सोलह का छह बाकी एक, आठ चौबीस एक पच्चीस का पांच बाकी दो और अट्ठे और चौसठ चौसठ दो छियासठ का छः बाकी छः आठ चालीस छः छियालीस और नीचे दो जीरो है, तो इसको आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। ये हमारा आ गया तीसरे साल का इंटरेस्ट। अब क्या होगा, तीन साल का ब्याज हमसे पूछा है, तीन साल का ब्याज क्या हो जाएगा, तो चार सौ ये हो गया, चार सौ बत्तीस दूसरे साल का ये हो गया, तीसरे साल का चार सौ छियासठ दशमलव पाँच छः हो गया। इन सबको हम लोग ऐड करते हैं तो क्या मिल जाएगा, ये हो जाएगा बारह सौ छियानवे दशमलव सॉरी बारह सौ छियानवे नहीं, छः दो आठ अंठानवे, बारह सौ अंठानवे दशमलव पाँच छः हो जाएगा तीन साल का ब्याज। <clears throat> इस मेथड से आसानी से हम लोग सॉल्व कर लिए। तो दोनों मेथड ध्यान रखना है, जिसमें कैलकुलेशन हो उस पर हमें नहीं जाना होगा।
अब आगे हम लोग देखते हैं, अब हमारा सवाल क्या है, आठ सौ रुपए आठ सौ रुपए का धन कितने प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्ष में दस सौ अंठावन हो जाएगा। अब क्या है ना, अभी तक हम लोग मूलधन निकालने, ब्याज निकालने, मिश्रधन निकालने का क्वेश्चन हम लोग सीख रखे हैं। अब क्या है ना, रेट और टाइम निकालने के लिए सीखते हैं। रेट कैसे निकालना होता है, टाइम कैसे निकालना होता है। तो रेट निकालने के लिए सबसे पहले तो हमें कुछ बात, कुछ बातों को समझना होगा, कल परसों वाली बातों को, दो क्लास पहले वाली बातों को। जैसे हमने क्या कह रहा था, हमने क्या कहा था कि पाँच रुपए एक साल में अगर छह हो रहा है तो ये दो साल में कितना हो जाएगा? दो साल में इसका स्क्वायर करते थे ना, ये पच्चीस हो जाता है, ये छब्बीस हो सॉरी छत्तीस हो जाता है। अगर हम ये कहें कोई धन दो साल में पच्चीस और से छत्तीस हो जाता है तो फिर वापस अगर हमें एक साल में आना हो तो क्या करना पड़ता है, दो साल से एक साल आने के लिए हमें इसका रूट करना पड़ जाएगा। मतलब फिर से क्या कहेंगे, पांच रुपए और ये क्या हो जाएगा, छह हो जाएगा। जैसे हम ये कह रहे हैं <clears throat> कोई धन पांच रुपए है और एक साल में ये कितना हो जाता है छह, तो हम ये पूछे तीन साल में कितना हो जाएगा, तो इसका क्यूब करना पड़ेगा, कितना एक सौ पच्चीस और छह का क्यूब कितना हो जाएगा तो दो सौ सोलह। यही हम कहें तीन साल से फिर वापस एक साल में आना है तो क्यूब रूट करना पड़ेगा, ये देखना पड़ेगा एक सौ पच्चीस किसका क्यूब है एक साल में आने के लिए, तो एक सौ पच्चीस पांच का क्यूब है और ये छह का क्यूब है, तो एक साल में हम ऐसे हम लोग आ सकते हैं। अगर इस कॉन्सेप्ट को अगर समझ रखें तो ये हमारा काम निकालना आसान बहुत हो जाएगा। तो अब देखते हैं अब हमारा क्वेश्चन क्या है, आठ सौ रुपए इसका मूलधन है और क्या हो रहा है, दो साल में ये दस सौ अंठावन हो जा रहा है। <clears throat> जो कैंसिल होता है हम लोग इसको कैंसिल करते हैं, तो इसको हम लोग कैंसिल करें, दो से ये चार सौ बार में कट जाता है, दो से ये पाँच सौ उनतीस बार में कट जाता है। मतलब क्या पता चला कोई धन है चार सौ रुपए जो दो साल में कितना हो गया, पाँच सौ उनतीस हो गया। अब इसे क्या करना होगा, एक साल में कन्वर्ट करना। अभी तुरंत हम लोग यहाँ पे देखिए एक साल में आने के लिए दो साल है तो एक साल में आने के लिए रूट करना पड़ेगा। तो ये भी देख सकते हैं कि चार सौ किसका स्क्वायर है, बीस का स्क्वायर है, तो हम ये कहेंगे बीस रुपए, पाँच सौ तेईस किसका है, पाँच सौ उनतीस किसका है, तो तेईस का। क्या कहेंगे, बीस रुपए एक साल में हो गया तेईस रुपए, तो ब्याज कितना लगा, तीन रुपए। रेट निकालने के लिए क्या करेंगे, तीन रुपए ब्याज लगा और कितने पर लगा, तो बीस रुपए पर लगा। नीचे बीस रख लेते हैं और सौ से गुना कर लेते हैं तो क्या मिल जाएगा, बीस पच्चीस सौ पाँच तिया पंद्रह प्रतिशत का इसका रेट होगा। बिना किसी फॉर्मूला का आसानी से हम लोग काम कर लिए। अगर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, सेम वही सवाल है, बारह सौ पचास रुपए कितने प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर से तीन साल में इक्कीस सौ साठ हो जाएगा, तो बारह सौ पचास रुपए है और ये तीन साल में कितना हो गया, तो इक्कीस सौ साठ हुआ। एक जीरो एक जीरो खत्म कर लेते हैं, अब तो कैंसिल नहीं होगा। एक सौ पच्चीस रुपए तीन साल में दो सौ सोलह हो रहा है, तो एक साल में तीन साल से एक साल में लगाना लाना है तो क्यूब रूट करना पड़ जाएगा <clears throat> जैसे हम लोग यहाँ पे कर रखे हैं। तो ये भी देख सकते हैं कि एक सौ पच्चीस किसका क्यूब है, अगर तीन साल है तो ये देखना है किसका क्यूब है, तो 125 क्यूब है पाँच का और 216 है छह का, तो क्या कहेंगे पांच रुपए एक साल में छह बन गया, तो ब्याज कितना लगा, एक का ब्याज लगा, तो एक का ब्याज लगा कितने पर, तो पांच पर ब्याज लगा और प्रतिशत बनाने के लिए सौ से गुना कर दिया हम लोग, तो क्या आ गया <clears throat> बीस क्या हो जाएगा? तो बीस प्रतिशत इसका रेट हो गया। बिल्कुल ही आसानी से सॉल्व होकर हमारा आंसर आ गया। अब एक सवाल और है, इसको आप लोग चाहो तो बना सकते हो। सेम वही क्वेश्चन है, बीस हजार रुपए कितने प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से तीन वर्ष में छब्बीस हजार छह सौ बीस हो जाएगा। बिल्कुल ही आसानी से बन जाएगा ये सवाल हमारा। बीस हजार रुपए है और ये तीन साल में कितना हो गया? तो छब्बीस हजार छः सौ बीस हो गया। एक जीरो एक जीरो कैंसिल, दो से हजार बार में कैंसिल कर लेते हैं, दो से ये तेरह सौ इकतीस बार में कैंसिल हो जाएगा। मतलब एक हजार रुपये तीन साल में तेरह सौ इकतीस बन गया। इसे एक साल में बनाना है तो अब ये तीन साल के लिए देखते हैं एक हजार किसका क्यूब है, तो दस का क्यूब है, तेरह सौ इकतीस किसका क्यूब है, तो ग्यारह का। तो क्या कहेंगे, दस रुपए एक साल में ग्यारह हो गया, मतलब ब्याज कितना लगा, एक रुपए ब्याज लगा। रेट निकालने के लिए एक ब्याज लगा, कितने पर लगा, दस पर लगा, और प्रतिशत बनाने के लिए सौ से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, जीरो जीरो कैंसिल हो गया, तो क्या मिल गया, दस प्रतिशत रेट मिल गया। बिल्कुल ही आसानी से सॉल्व हो गया। <clears throat> अब आगे आते हैं, बिल्कुल आसानी से रेट हम लोग निकाल सकते हैं इस मेथड से, ज़्यादा टाइम भी नहीं लग रहा है, आसानी से हमारा काम हो जा रहा है। अब हमारा सवाल क्या है, पाँच हजार रुपये आठ प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर से कितने वर्ष में पाँच हजार आठ सौ बत्तीस रुपये हो जाएगा। मतलब अब क्या ना, अब हमसे रेट पूछा गया है, सॉरी टाइम पूछा गया, टाइम कैसे निकालना है। सेम वही काम यहाँ भी करना है। <clears throat> जैसे हम लोग समझते हैं, पाँच हजार रुपये है और ये क्या हो रहा है, तो आठ प्रतिशत की दर से पाँच हजार आठ सौ बत्तीस रुपये हो जाता है। <clears throat> पहले तो इसे हम लोग कैंसिल कर लेते हैं। अगर हम लोग इसको कैंसिल करते हैं, आठ से अगर कैंसिल कर लें तो आठ छः के अड़तालीस, आठ दस सोलह और ये छः सौ पच्चीस बार में कट जाएगा। आठ से इसको अगर हम लोग कर लें <clears throat> तो आठ सत्ती छप्पन, दो आठ और <clears throat> इसको हम लोग सही से कर लेते हैं, आठ सौ सॉरी आठ सत्ती छप्पन और ये हो गया दो, आठ दूना सोलह और ये सात सौ उनतीस बार में ये कैंसिल हो गया। क्या पता चला छह सौ पच्चीस रुपए आठ प्रतिशत की दर से सात सौ उनतीस हो जा रहा है। अब ध्यान से समझना है, अब आगे क्या करना है। आठ प्रतिशत का फ्रैक्शन वैल्यू क्या होता है, तो दो बट्टे पच्चीस होता है। हम क्या कहेंगे, पच्चीस रुपए एक साल में कितना हो गया, तो 25 और 2 हो गया 27। 25 रुपए एक साल में 27 हो गया, तो 25 को बनाना है 625, मतलब ये देखना है सिर्फ ये स्क्वायर है या क्यूब है या पावर फोर है। अगर स्क्वायर होगा तो साल दो आंसर हो जाएगा, <clears throat> अगर 25 का ये क्यूब होगा तो तीन साल आंसर हो जाएगा, 25 का ये पावर फोर होगा तो चार साल आंसर होगा। बस यहीं से हम लोग काम कर लेंगे। 25 का ये स्क्वायर है तो हम लोग सीधे क्या कहेंगे, टाइम कितना होगा, तो दो साल, कुछ करना ही नहीं है, फालतू का टाइम हम लोग का जाएगा ज़्यादा करने पर। <clears throat> आप लोग चाहे तो इस सवाल <clears throat> इसी मेथड से इस सवाल को बना सकते हैं। क्या है, कोई धन चार हजार रुपये पाँच प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से कितने वर्ष में चार हजार छह सौ तीस दशमलव पाँच जीरो हो जाएगा। तो हम क्या कह रहे हैं, ये चार हजार रुपये है और क्या हो रहा है, पाँच प्रतिशत की दर से कितना हो जा रहा है, तो चार हजार छह सौ तीस दशमलव पाँच, जीरो नहीं भी रखते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। फिर से वही काम करते हैं, इसको हम लोग सॉल्व करते हैं तो पाँच से ये दो बार में <clears throat> और पाँच से कितने बार में कट जाएगा, ये कट जाएगा बिरानवे सौ इकसठ बार में, दो से इस क्रॉस में इसमें गुना कर देते हैं, क्या मिल जाएगा, आठ हजार रुपये पाँच प्रतिशत की दर से कितना हो गया, तो बिरानवे सौ इकसठ हो गया। अब क्या देखना है ना, ये काम एक बार जरूर कर लेना। पाँच प्रतिशत का फ्रैक्शन वैल्यू क्या होता है, एक बटे बीस, क्या कहेंगे, बीस रुपए एक साल में कितना हो गया, इक्कीस हो गया। अब सिर्फ यही देखना है, बीस का ये स्क्वायर है, क्यूब है, पावर फोर है, क्या है, जो भी होगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो बीस का आठ हजार क्या है, क्यूब है ना, क्यूब है तो हम लोग क्या कहेंगे, टाइम कितना होगा, तो तीन साल कहेंगे। हो गया हमारा कहानी खत्म, बिल्कुल ही आसानी से सारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। <clears throat> तो विशेष आज के लिए आज इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।